हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel seat in NEET पर। स्टूडेंट, हम लोग इस वीडियो में नर्सिंग, पैरामेडिकल और फार्मेसी के डिग्री एंड डिप्लोमा कोर्स के प्रीवियस ईयर ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो नेक्स्ट ईयर में आने के 100% चांस है और ये सभी question very most important question है। तो आप लोग प्लीज़ इस चैनल को अपने फ्रेंड्स, रिलेशन और फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और ये न्यू चैनल है, आप लोग ग्रोथ ज़रूर करवाएँ जिससे हमें motivation मिले मिले और आपको सिलेक्शन। तो question number 229 number question very most important question है और ये इस क्वेश्चन से चार पांच क्वेश्चन बनते हैं, तो आप लोग प्लीज़ ये सभी क्वेश्चन क्लियर कर लीजिए। ये क्वेश्चन कह रहा है डीएनए आनुवंशिक पदार्थ है, इसका प्रबल प्रमाण है। तो क्रोमोसोम में डीएनए होता है, बी ऑप्शन बैक्टीरिया में ट्रांसफॉर्मेशन के प्रयोग के अनुसार और सी ऑप्शन केंद्रक में डीएनए की उपस्थिति के अनुसार या डी ऑप्शन कोशिका द्रव्य में डीएनए का ना होना। तो डीएनए आनुवंशिक पदार्थ क्यों माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर हम लोग बी सही करेंगे। डीएनए आनुवंशिक पदार्थ है, इसका प्रबल प्रमाण जो है वो बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्मेशन प्रयोग के अनुसार। तो क्वेश्चन ये भी बनता है कि ट्रांसफार्मिंग प्रिंसिपल किसने दिया था? तो ट्रांसफार्मिंग प्रिंसिपल जो है वो फ्रेडरिक, हम स्पेल स्पेलिंग लिख दे रहे हैं, F R E D E R I C K, Frederick G R I double F I T T H, Griffith ने दिया था। ये भी क्वेश्चन पूछता है डीएनए क्या होता है, तो डीएनए जेनेटिक मटेरियल होता है। ये भी क्वेश्चन पूछता है ट्रांसफार्मिंग प्रिंसिपल किसने दिया था, तो फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने दिया था। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि फ्रेडरिक ग्रिफिथ किस बैक्टीरिया पे वर्क वर्क किए थे, तो वो है Streptococcus pneumoniae, S T R E P T O C O double C E U S, Streptococcus pneumoniae, P N E U M O N I A E pneumoniae, Streptococcus pneumoniae पे वर्क किया था। तो ये तीन चार क्वेश्चन बनते हैं, आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। लाइसोसोम आत्महत्या का थैली है क्योंकि उसमें जो सुसाइडल बैग कहते हैं, आत्महत्या की थैली सुसाइडल बैग किसको कहते हैं और क्यों कहते हैं? क्वेश्चन करा लाइसोसोम आत्महत्या का थैली है क्योंकि उसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम प्रेजेंट होते हैं या परजीवी क्रियाएं होती हैं या भोज्य रिक्तता की वजह से या अपचयी एंजाइम्स की वजह से। तो लाइसोसोम्स को आत्महत्या की थैली सुसाइडल बैग कहा जाता है क्योंकि उसमें जल अपघटक एंजाइम हाइड्रोलिटिक एंजाइम होता है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग फर्स्ट सही करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, कोशिका को पावर हाउस कौन है? कोशिका का power house first option chloroplast, B option mitochondria, C option Golgi का, डी ऑप्शन न्यूक्लियोलस। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और बहुत बार मेडिकल एग्जाम में पूछा भी गया है। तो माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का पावर हाउस होता है, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया का खोज ये भी पूछा गया, कोलिकर ने किया था। माइटोकॉन्ड्रिया ये भी पूछा गया, माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया था? तो सी बेंडा ने दिया था। सी बेंडा एक साइंटिस्ट थे। और ये भी पूछता है, पूछा भी गया है, गोल्जी बॉडी प्लांट एवं एनिमल सेल दोनों में पाया जाता है। इसका खोज कैमिलियो गोल्जी ने अठारह सौ अट्ठानवे में किया था। इन्हीं के नाम पर इसे गोल्जी बॉडी कहा जाता है। इसे द्वारा सेल में पदार्थों का परिवहन होता है। ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, पूछा भी गया। न्यूक्लियोलस जो होता है वो कहाँ होता है? तो न्यूक्लियस में होता है। और न्यूक्लियोलस में क्या होता है? न्यूक्लियस के अंदर एक गोल आकृति होती है जिसे न्यूक्ल-, न्यूक्लियस कहते हैं। यह आरएनए एवं प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है। कौन? न्यूक्लियोला, न्यूक्लियोलस। तो ऑप्शन नंबर हम लोग देख ही लेते हैं कौन सा सही करेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया पूछा था, कोशिका का पावर हाउस, तो बी ऑप्शन सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो, तो जो CO2 की मात्रा होती है इन्वायरमेंट में वो होती है, यहाँ ऑप्शन में दे रहा है, यहाँ आप लोग देख लीजिए, एक जीरो रहेगा पॉइंट के बाद एक जीरो, जैसे point zero three percent, option number B सही जाए, सही हो जाएगा। यहाँ पॉइंट के बाद दो जीरो दिया गया है, यहाँ पॉइंट में कोई जीरो नहीं लगाया गया है और यहाँ ओनली तीन परसेंट, तो पॉइंट के बाद एक जीरो तीन परसेंट, ये होगा सी ओ टू का क्या एटमॉस्फेयर में कितना परसेंटेज होता है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अंतिम रूप में जैविक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? ग्लूकोज से, सूर्य प्रकाश से, एटीपी से या डी ऑप्शन माइटोकॉन्ड्रिया से। तो ऑप्शन नंबर सी, अंतिम रूप से जैविक ऊर्जा एटीपी से प्राप्त होती है, तो हम लोग ऑप्शन नंबर सी करेक्ट करेंगे। फूड चैन बनी होती है, फूड चैन जो बनी होती है first trophic level, second trophic level, tertiary, primary consumers, ये सब जो होती है फूड चैन लेवल जो होता है, कह रहा है फूड चैन बनी होती है केवल उत्पादों ओनली प्रोड्यूसर से, केवल उपभोक्ताओं की ओनली ऑफ कंज्यूमर से, केवल अपघटकों की ओनली ऑफ डिकम्पोजर्स, उत्पादक एवं उपभोक्ता की प्रोड्यूसर एंड कंज्यूमर दोनों से फूड चैन बनी होती है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग डी सही करेंगे और इसका एक्सप्लेनेशन इम्पॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं।
यहाँ कह रहा है फूड चैन उत्पादक एवं उपभोक्ता से बनी होती है। ये देख लीजिए प्रोड्यूसर किसको कहते हैं। वैसे जीव जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जिसे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, उत्पादक कहलाते हैं, जैसे पेड़ पौधे, ये प्रोड्यूसर्स होते हैं। ये आप लोग क्या डिफिनीशन देख लीजिए, प्रोड्यूसर का डिफिनीशन है और कंज्यूमर का भी डिफिनीशन दिया गया है। वैसे जीव जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं, जो वो ये जीव दूसरे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, उसको कंज्यूमर कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल दिया गया है, हिरण, बकरी, सियार, बाघ इत्यादि। तो ये किसका कंज्यूमर्स हैं, ये भी देख लीजिए। डिकम्पोजर्स कौन होते हैं, very very most important question यहाँ से बनता है। ये पूछता है डिकम्पोजर्स कौन कौन होते हैं, तो आप लोग दो याद करिए, जीवाणु, एक बैक्टीरिया को, एक फंजाई को। ये आप लोग डिकम्पोजर्स में ये एकदम क्लियर कर लीजिए, बैक्टीरिया और फंजाई, बैक्टीरिया एंड फंजाई, ये दोनों आप लोग एकदम क्लियर कर लीजिए कि ये दोनों डिकम्पोजर्स होते हैं जो सड़े गले चीज़ों से अपना भोजन बनाते हैं, वो उसी को मृतोपजीवी कहते हैं, सैप्रोफाइट कहते हैं, जैसे जीवाणु एंड फंजाई। किसी निश्चित क्षेत्र जैसे तालाब आदि में पौधों व जंतुओं के बीच पारस्परिक संबंध को कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है first option biome, B option community, B option C option पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम, या डी ऑप्शन बायोस्फीयर। तो ऑप्शन नंबर किसी निश्चित क्षेत्र जैसे तालाब आदि में पौधे एवं जंतुओं के बीच पारस्परिक संबंध को इकोसिस्टम कहा जाता है। जैसे ये क्वेश्चन इकोसिस्टम का आप लोग डिफिनीशन होता है ऑल द ऑर्गेनिज्म, जैसे सभी ऑर्गेनिज्म प्लांट एनिमल माइक्रोब्स एक एरिया में इंटरेक्ट करें फिजिकल एनवायरनमेंट के द्वारा और फॉर्म करें एक सिस्टम, उसी को इकोसिस्टम कहते हैं। ये क्वेश्चन ये बहुत बार पूछा गया था कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है eco E C O E C O S Y S T E M ecosystem term किसने दिया था, टी ई आर ई एम। तो आप क्या लगाएंगे, आप लोग लगाएंगे ए जी टेंसले, एक साइंटिस्ट ने, साइंटिस्ट थे, इन्हीं ने इकोलॉजी टर्म दिए थे, इकोलॉजी कह रहे हैं इकोसिस्टम टर्म। तो ये A G Tansley, A G T E N S L E Y, A G Tansley ने इकोसिस्टम टर्म दिया था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा भी गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, क्रॉप रोटेशन से लाभ है। क्रॉप रोटेशन मीन्स जैसे एक बार खेत में धान, दूसरी बार गेहूं, फिर नेक्स्ट में गन्ना, तो इसी को क्रॉप रोटेशन से क्या लाभ हम लोग को मिलती है। फर्स्ट ऑप्शन भिन्न भिन्न प्रकार की फसल प्राप्त होती है, बी ऑप्शन प्रोटीन के गुणों में बढ़ोतरी होती है, भूमि में उर्वरकता फर्टिलिटी में बढ़ोतरी होती है, खनिज के गुणों में बढ़ोतरी होती है। तो क्रॉप रोटेशन में भूमि से उर्वरता फर्टिलिटी में बढ़ोतरी होती है, मतलब सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है वो बढ़ जाती है क्रॉप रोटेशन में। तो ऑप्शन नंबर हम लोग सी करेक्ट करेंगे, और भूमि में उर्वरकता।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, सूर्य की रोशनी से अल्ट्रावायलेट किरणें निकलती हैं जो उत्पादित करती हैं, जो सूर्य की रोशनी से क्या निकलती हैं, अल्ट यूवी रेज निकलती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज निकलती हैं, और वो क्या करती हैं, सूर्य की रोशनी से अल्ट्रावायलेट किरणें निकलती हैं जो ओजोन उत्पादित करती हैं। तो ऑप्शन नंबर हम लोग कौन सा सी लगाएंगे। एक question very most important question पूछता है, कहता है कि गुड ओजोन किस किस पार्ट में बनती है, एटमॉस्फेयर के किस पार्ट में बनती है। तो एटमॉस्फेयर का जो अपर पार्ट होता है उसको स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। S T R A T O S P H E R E, stratosphere. जैसे हम लोग याद कर लीजिए एक ट्रिक, जी एस जी के जैसे याद करते हैं जनरल नॉलेज, वैसे जी एस का याद कर लीजिए good ozone stratosphere. Stratosphere upper most part होता है एटमॉस्फेयर का। तो आप लोग ये याद कर लीजिए गुड ओजोन कहाँ होती है, तो स्ट्रेटोस्फीयर में एक क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अम्ल वर्षा एसिड रेन का प्रमुख कारण है। एसिड रेन की कहीं भी बात हो तो ऑप्शन में ये सो टू खोजिए, सल्फर डाइऑक्साइड। तो अम्ल वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? वायु प्रदूषण द्वारा सी ओ टू की मात्रा में वृद्धि होना या जंगलों की पिटाई की वजह से एसिड रेन होती है, वायु प्रदूषण द्वारा या सो टू की मात्रा में वृद्धि की वजह से, या उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर सी सही करेंगे, वायु प्रदूषण का द्वारा या सो टू की मात्रा में वृद्धि होने के कारण अम्ल वर्षा एसिड रेन का प्रमुख कारण है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट करेंगे। Next question number, question number 239 number दो सौ उनतालीस number question, very most important question, और हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, घुमा फिरा के पूछते हैं। तो भारत में मृदा अपरदन सॉइल इरोजन का सबसे गंभीर कारण क्या है? सॉइल इरोजन कैसे सबसे अधिक होता है? वायु द्वारा मिट्टी का उड़ान के द्वारा, या जल बाढ़ द्वारा मिट्टी के विस्थापन की, या शुष्क दशाएं, या वन कटाव की वजह से। तो भारत में मृदा अपरदन सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन की हिंदी जो होती है मृदा अपरदन, मिट्टी का कटना का सबसे गंभीर कारण वन कटाव है। तो ऑप्शन नंबर हम लोग डी सही करेंगे। ये क्वेश्चन ये भी पूछता पूछा भी गया है, what are the consequence of deforestation, मतलब डिफॉरेस्टेशन वन काटने का क्या आप लोग का परिणाम है। तो क्या परिणाम होता है, अगर डिफॉरेस्टेशन आप काटते जाएंगे तो इन इनहेंस कार्बन डाइऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर में अधिक हो जाएगी। क्या हो जाएगी? सी ओ टू की मात्रा एटमॉस्फेयर में ए टी एम एटमॉस्फेयर में क्या अधिक हो जाएगी? कार्बन डाइऑक्साइड अधिक हो जाएगी। और क्या हो जाता है? लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, जो बायोडाइवर्सिटी होती है वो भी लॉस हो जाती है। B I O D I V E R S I T Y, diversity loss हो जाती है। ये लोग, ये सब आप लोग नोट कर लीजिए। Biodiversity C O two increase हो जाएगा एटमॉस्फेयर में, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो जाएगी, और क्या होगा?
और बायोडाइवर्सिटी लॉस भी हो जाती है और जो हाइड्रोलॉजिक साइकिल होती है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। Hydrologic H Y D R O L O G I C hydrologic C Y C L hydrologic cycle disturb हो जाती है। और क्या होता है, और सॉइल इरोजन होने लगता है और डिजर्टिफिकेशन मतलब बंजर ज़मीन होने लगती है। तो ये आप लोग याद कर लीजिए, कंफर्म कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, मृदा कण की सतह पर मजबूती से चिपकी पतली चल जल परत कहलाती है। जो मृदा कण की सतह पर मजबूती से चिपकी पतली जल परत क्या कहलाती है, हाइड्रोस्कोपिक वाटर कहते हैं। कोशिका हाई, तो ऑप्शन नंबर हम लोग बी सही करेंगे, hygroscopic water, option number B correct हो जाएगा। कोशिका जल कैपिलरी वाटर जड़ द्वारा अवशोषित कर जाइलम द्वारा पौधों के अन्य भागों में भेजा जाता है। तो हम लोग इसके आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे स्टूडेंट। प्लीज़ आप लोग चैनल को प्लीज़ प्रमोट करिए और डिस्क्रिप्शन चेक करिए। कोई भी अगर लिंक वीडियो दिया जाता है, कोई भी लिंक दी जाती है तो आप लोग उस लिंक पे क्लिक करके उस वीडियो को आप लोग ज़रूर ज़रूर देखें प्लीज़। और इस चैनल को अपने फ्रेंड्स और रिलेशन और अपने जो फ्रेंड्स कोर्स करना चाहते हैं नर्सिंग, पैरामेडिकल, फार्मेसी, डिप्लोमा या नर्सिंग के कोर्स, तो आप लोग उनको जानकारी दें। और कोई भी अगर क्वेरी या क्वेश्चन पूछना है तो आप डिस्क्रिप्शन नंबर में मेरा WhatsApp number है, उस पर आप पूछ सकते हैं। Thank you student.